क्या कुछ देखने को मिल रहा एक्विटी मार्केट से तो कोई परिशानी नहीं है एक दिन का रियाक्शन आया था अमेरिकी इंफलेशन आकड़ों पर थोड़ा जादा रियाक्शन हो गया तक अलनल जी भी इसके बारे में बात कर रहे थे और आज बाजार एकदम समलते हो दिख रहे हैं वापिस तेजी का मूड था आपको लोटते हो दिख रहा है ग्लोबल बाजार से बढ़िया संकेता रहे हैं 22,000 के लेवल पर आपको गिफ निफ्टी समय दिख रहा है Q4 में माइनस 0.4% रहा तो टेकनिकली जपान आपके लिए रिसेशन में आ गया है बट अधरवाइस कोई वैसे परिशानी की बात नहीं है थोड़ी इंटरनल डिमांड उनकी उतनी मजबूत नहीं जितना बाजार रनुमान लगा रहा था बट एक्सपोर्ट का डेटा काफी अच्छा चल रहा है बट नन्दलेस जपान के बाजार में एक बार रियक्शन दिया और उसके बाद आप देख रहे हैं आज सुबा अच्छे ही ओपनिंग वहाँ पर भी हो रही है 38,000 के उपर ही जपान के बाजार ट्रेट कर रहे हैं यूएस में कल अच्छा रिबाउंड आपको आते हो दिखा है डेट सो अंको चल कर डाउ दिन की उंचाई पर बंद हुआ आईटी लेड रिकवरी थी आईटी स्टॉक्स जो अलड़ी बढ़िया मोमेंटम में है कल वापस तेजी में लोटते हुए आपको दिखे हैं नाज परसो शाम को एक ही सेशन में चार परसंट ये लोड़का था उससे पहले तीन सेशन में पांच परसंट दोड़ा था और कल के रिबाउंड में यहां से वापस लीडरशिप आते हो दिखे हैं धाई परसंट का उच्छाल रसल टूथाउसम ने आया है तो परसो की एक गिरा सेक्टोरल पार्टिसिपेशन ही रहा स्मॉल कैप्स में अच्छी रैली थी स्टॉक स्पेसिफिक आक्शन आपको जादा कल होते होए दिखा है आज इनके जनवरी महिने के रीटेल बिकरी के आंक्डे आने वाले हैं अनदर इंपोर्टन डेटा पॉइंट रहता है क्योंकि पठा आगे इनफलेशन की लड़ाई में दो फेड के सदस्योंने भरोसा जरूर जता है कल दो फेड सदस्योंने पबलिक भाशर दे और दोनों ने कहा कि इनफलेशन कूल ओफ हो रहा है रेट कट जब भी होंगे होंगे बट जो उन्हें डेटा दिख रहा है वो क्लिरली द गिरते हुए भी दिखेगा तो वहां से भी बाजार को थोड़ा सहरा मिला है दस साल की बॉंडील भी कल कूल ओफ हुई है 4.3% की उपर थी अब करीब 4.2% पर आ गई है तो all in all अच्छे संकेत आ रहे हैं अमेरिकी बाजारों से कोई परिशानी वाली बात नहीं है स्टेबल आपको मुव्मेंट आते हुए दिख रहा है यॉरप में करीब 5% की तेजी आपने देखी है डॉलर इंडेक्स थोड़ा उचाही से फिसला है कच्छे तेल में कल करीब 1.5% की गिरावट आपने आती हुए दिखी है हाला कि मिडली इस तनाव चल रहा है इसरेल हमास कोई प्रॉबलम है साथी इसरेल और लिमनोर्न की भी प्रॉबलम इस समय चल रही है तो वहाँ पर कच्छे तेल को निचले सरों पर सहरा जरूर मल रहा है बट कल अच्छी बाते उपर से करीब 1.5% की गिरावट आपने देखी है नाच्छल गैस लगाता है यहाँ पर प्र बहुत बढ़िया आपको ग्लोबल मार्केट के संकेत आ रहे हैं एक पॉस जरूर लिया था इंफलेशन डेटा पर रियाक्शन आया था उसके बाद वापस तेजी में लोटते हुए दिख रहे हैं आपको अमेरिकी बाजार चलिए तो पाउस